दोस्तों, Armenia के बाद अब भारतीय हथियारों का एक और देश फैन हो गया है और अगर भारत ने इस देश को Armenia की तरह ही Akash डिफेंस सिस्टम बेच दिया तो ये दुनिया का दूसरा ऐसा देश बन जाएगा जिसकी सिक्योरिटी हमारा Akash डिफेंस सिस्टम कर रहा होगा। और अगर हमने इस देश को Akash डिफेंस सिस्टम बेच दिया तो दक्षिण अमेरिकन महाद्वीप पर चाइना के हथियारों का जड़ से सफाया हो जाएगा। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि ब्राजील पिछले कुछ महीनों से अपनी सेना और अपने बड़े-बड़े शहरों को प्रोटेक्ट करने के लिए एक शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम की तलाश कर रहा है। अभी तक ब्राजील ने कई देशों के शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम को इवेल्युएट भी कर लिया है, जिसमें से इस समय ब्राजील की सेना को केवल दो ही एयर डिफेंस सिस्टम सबसे ज्यादा पसंद आए हैं, जिसमें से पहला डिफेंस सिस्टम तो भारत का है जिसका नाम Akash डिफेंस सिस्टम है, और दूसरा देश इसका डिफेंस सिस्टम इस समय ब्राजील को सबसे ज्यादा पसंद आ रहा है वो है चाइना। और चाइना का इस समय स्काई ड्रैगन 50 नाम का डिफेंस सिस्टम ब्राजील को सबसे ज्यादा पसंद आ रहा है। इस समय मुकाबला केवल इन दो ही डिफेंस सिस्टम के बीच चल रहा है और अब बताया यह जा रहा है कि ब्राजील अगले हफ्ते शॉर्ट रेंज के डिफेंस सिस्टम को लेने के लिए फाइनल इवैल्यूएशन को करने वाला है और इस इवैल्यूएशन के पूरा होते ही ब्राजील की तरफ से ये बता दिया जाएगा कि ब्राजील किस देश से एयर डिफेंस सिस्टम को लेने वाला है। लेकिन ब्राजील के कुछ डिफेंस सोर्सेज की तरफ से बताया जा रहा है कि अब तक जितना भी इवैल्यूएशन इन शॉर्ट रेंज के डिफेंस सिस्टम को लेकर किया गया है, इस इवैल्यूएशन के दौरान Akash डिफेंस सिस्टम सबसे ज्यादा आगे चल रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर चीज भारत के पक्ष में ही जा रही है। एक चीज जो भारत के विपक्ष में जा रही है वो यह है कि हमारे Akash डिफेंस सिस्टम की कीमत चाइना के स्काई ड्रैगन 50 से ज्यादा पड़ने वाली है और इस समय ब्राजील से इस डील को पाने के लिए चाइना अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है और चाइना अपने स्काई ड्रैगन 50 डिफेंस सिस्टम की कीमत को ब्राजील के लिए और कम करने को तैयार है। और चाइना के बड़े-बड़े ऑफर को देखने के बाद इस बात की भी उम्मीद की जा रही है कि भारत भी Akash डिफेंस सिस्टम की कीमत को थोड़ा कम कर सकता है। लेकिन फिर भी ब्राजील को Akash डिफेंस सिस्टम की कीमत चाइना के स्काई ड्रैगन 50 से थोड़ी महंगी ही पड़ेगी। लेकिन आप सोचकर देखिए, जब हम अमेरिका से हथियारों को लेते हैं तो हमको थोड़ी कीमत महंगी जरूर पड़ती है, लेकिन अमेरिका के हथियारों का सर्विस एबिलिटी रेट 90 से पिचानवे प्रतिशत होता है। वहीं पर हमको रशिया के हथियार थोड़े सस्ते मिलते हैं, लेकिन इनका सर्विस एबिलिटी रेट केवल 60 से पैंसठ परसेंट होता है। अमेरिकन हथियार थोड़े महंगे जरूर होते हैं, लेकिन उनकी क्वालिटी टॉप नॉच होती है। और उम्मीद इस बात की भी की जा रही है कि ब्राजील थोड़ा महंगा डिफेंस सिस्टम जरूर ले लेगा, लेकिन ऐसा डिफेंस सिस्टम नहीं लेगा जो बार-बार खराब होता रहेगा।
और अगर भारत ने ब्राजील को Akash defence system बेच दिया तो हमको ये डेफिनेटली देखने को मिलेगा कि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप से चीनी हथियार पूरी तरीके से साफ हो जाएंगे। ऐसा मैं इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप पर ब्राजील सबसे बड़ा देश है और अगर ब्राजील ही भारतीय हथियारों को खरीदेगा तो जो छोटे-छोटे देश है वो भी डेफिनेटली भारतीय हथियारों को खरीदेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि ब्राजील को थोड़ा महंगा और अच्छा हथियार लेना चाहिए या फिर आपका ये मानना है कि ब्राजील को थोड़ा सस्ता और बेकार हथियार लेना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.